गुड मॉर्निंग ओल अफ्यू वेलकम टू माई योट्यूब चैनल लास्ट वीडियो में हमने पाइथन में सिंपल प्रोग्राम देखा था कि किस तरह से दो नंबर्स का एडिशन किया जाता है आज हम एक प्रोग्राम और करेंगे जिसमें हम सिंपल इंट्रस्ट कैलकुले करने के लिए हमें पहले सिंपल इंट्रस्ट का फॉर्मुला जानना होगा जो है सिंपल इंट्रस्ट कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास P, R और T that is principle, rate of interest and time की जरूरत हमें पढ़ेगी तो ये values हम यूजर से input लेंगे and then ये formula अपलाए करते हुए हम सिंपल इंट्रस्ट कैलकुलेट करेंगे तो देखिए program कैसे लिखते हैं, सबसे पहले हमने एक variable लिया P और इसका जो type है वो हमने float ले लिया और यहाँ पे हमने input function का use करते हुए हमने user से principle input करने के लिए बोला next हमारा variable है r that is rate of interest इसका type भी हमने float लिया और user से हमने कहा input rate of interest मैंने आपको बताया था कि ये जो message हम यहाँ पे लिखते हैं ये optional होता है जरूरी नहीं है बट इससे user को idea लग जाता है कि actual में हमें किस variable की value input करवानी है and last हमने variable लिया t उसका भी type हमने क्या ले लिया float ले लिया input input time अब हमारे पास p, r और t, t नो की value input इन statement से हो जाएगी अब हम यहाँ पर simple interest calculate करेंगे and simple interest calculate करने के लिए हम लिखेंगे si si हमने एक variable और specify कर लिया जिसका type ये auto detect कर लेगा तो यहाँ पर हम formula लगा देते हैं p into r into t divide by 100 अब यहाँ पर si की value calculate हो चुकी है और अब हम यहाँ पर print statement का use करते हुए simple interest को output screen पे show करतेंगे वो इस तरह से si is equal to यह जो हमने inverted commas में specify किया यह screen प as it is as लिखा हुआएगा और यह si क्या है variable जो हमने यहाँ पे specify किया था यहाँ से वो value calculate करेगा और जो result है वो आपका screen पे show हो जाएगा for example हमने यहाँ पर जब हम इस program को run करेंगे तो हमारे को सबसे पहले जो message मिलेगा that is input principle तो suppose हमने principle input किया 5000 then हमने rate of interest input किया तो rate of interest हमें मिला suppose 7.2 and then हमने time specify किया और time हमें मिल गया 3 1000 into 7.2 into 3 divided by 100 और जो भी result आएगा वो result output screen पे आपको show हो जाएगा यह आपका एक simple program है जो हम python में कि किस तरह से हम simple interest calculate करते हैं अब यहाँ पर जो हम यह statements use कर रहे हैं इन statements को हम sequential statements कहते हैं sequential statements का मतलब क्या होता है कि यह statement line by line interpret होंगी means इसमें कोई भी sequence change नहीं होगा सबसे पहले आपकी यह statement execute होगी then second पे यह third, fourth and fifth means हमने जो default interpretation sequence है उसको कहीं पे भी change नहीं किया इसी लिए इनने sequential statements कहा जाता है अब हम next topic की और बढ़ते हैं और वो next topic हमारा होगा conditional statements कि हम अगर किसी condition के बिहाफ पे decide करना चाते हैं कि हमारी next instruction या next statement कौन सी execute होगी तो उसके लिए हमें conditional statements का use करना पड़ेगा तो देखिए conditional statements हम किस तरह से use करते हैं basically python में अगर हम conditional statements की बात करें तो conditional statements में हम बात करते हैं simple if, if-else, nested if-else and if, alif, else, letter इन फोर टाइप से हम conditional statements specify कर सकते हैं अभी हम next बात करेंगे कि हम किस तरह से if-else statements को लिखते हैं वो हम next video में discuss करेंगे thank you